आज हम आपको ATS हैप्पीट्रेल्स का प्रोजेक्ट अपने ब्लॉग में दिखाए, दिखा रहे हैं, जिसमें हम आपको चार मूर्ति गोल चक्कर से लेकर चलते हैं, एक मूर्ति होते हुए। ये पूरी लैंड फुल ग्रीन एरिया से भरी हुई है, जहाँ पे रहने का एक अलग ही फील आता है। और मुझे लगता है पूरे इंडिया में इसके जैसी लोकेशन कहीं भी नहीं है। और ये अब आ गए हैं हम एक मूर्ति गोल चक्कर। यहाँ से भी हमें सीधे ही चलते रहना है। एक मूर्ति गोल चक्कर के आसपास में मल्टीपल प्रोजेक्ट बने हुए हैं, जैसे कि Cherry County, Himalaya Pride, Saviour Green Arch, और लेफ्ट में सुपर टेक इको विलेज 3 है, आरजी लग्जरी है, अजनारा ली गार्डन है, निराला एस्पायर है, एस के एस स्कूल्स हैं। यहाँ पे मल्टीपल रियान इंटरनेशनल स्कूल भी है, एस के एस वर्ल्ड भी है, ब्लॉजम भी है। यहाँ पे मल्टीपल स्कूल्स, मल्टीपल सोसाइटियाँ और डिफरेंट डिफरेंट बजट में हैं सभी सोसाइटियाँ, और सबके अपनी अपनी क्वालिटियाँ हैं, अपने अपने बेनिफिट्स हैं। हम अपना ब्लॉग्स अपनी सेल्स के लिए ही बना रहे हैं, बट हमें सभी प्रोजेक्ट की सभी क्वालिटियाँ अपनी मायने रखती हैं। हम यहाँ से सीधे चलते जाएंगे, हमें अगला गोल चक्कर पड़ता है गैलेक्सी वेगा का, समृद्धि ग्रांड एवेन्यू सोसाइटी है यहाँ पे, और इरो संपूर्णम भी है। आप हमारे ब्लॉग में देख रहे हैं काफ़ी अच्छा यहाँ पे ग्रीनरी तो बहुत ही अच्छी है, जहाँ पे आपको नेचुरल काफ़ी पसंद आएगा। और नोएडा अथॉरिटी इनको काफ़ी मेंटेन करने में खर्चा भी करती है। यहाँ पे आपको हमेशा काम करते हुए वर्कर दिखाई देंगे इनको मेंटेन करने के लिए। आज सुबह बारिश हो गई थी तो धूल मिट्टी बिल्कुल हट गई है, तो और अच्छी ग्रीनरी का व्यू आ रहा है हमारे ब्लॉग में। हम यहाँ से सीधे चलते हुए फिर एक और गोल चक्कर आता है जिसको चौगानपुर गोल चक्कर बोलते हैं, और ये रोड बिल्कुल खाली रहते हैं और यहाँ पे नॉन ट्रैफिक देखने को मिलता है। जैसा कि चार मूर्ति के आसपास में गौर सिटी में काफ़ी ट्रैफिक आजकल देखने को मिलता है। इवन मैं भी इसी लोकेशन में रहता हूँ तो मेरे को भी काफ़ी प्रॉब्लम्स आती है।
ट्रैफिक्स वगैरह की। बट इस लोकेशन के अपने अपने एडवांटेज है कि यहाँ पे आपको नॉन ट्रैफिक मिलता है, ओपन एकदम खुले रोड हैं बड़े बड़े और दो दो सर्विस रोड बने हुए हैं साइडों में, तो इसके भी अपनी अच्छी खूबियाँ बन जाती हैं। सीएनजी पंप है, पेट्रोल पंप हैं साइडों में, और ये ऐसा दोनों तरफा ही बना हुआ है। कुछ सोसाइटियाँ लेफ़्ट में हैं, कुछ सोसाइटियाँ राइट में हैं। तो मल्टीपल प्रोजेक्ट है, मल्टीपल बजट में है यहाँ पे। और यहाँ पे रेंटल यूनिट्स काफ़ी अच्छी मिल जाती हैं। रेंट भी अभी काफ़ी अच्छा हो चुका है यहाँ पे, क्योंकि दिल्ली एनसीआर में सबसे आवासीय रहने का जो मज़ा है यहाँ पे वो एक अलग ही है, क्योंकि हमने कोविड में देखा लोग यहाँ पे सबसे अच्छे तरीके से रह पाए और जो विलेजों में थे वो भी काफ़ी अच्छे रह पाए। खैर हम कोविड की बात नहीं करेंगे, कोविड एक बुरा पल था। हम यहाँ पे आ चुके हैं ATS happy trial, जिसका ये कमर्शियल दिख रहा था ग्रो प्लस के नाम से, और हमने अब सोसाइटी में एंट्री कर ली है, जिसमें हम तेरह सौ पचासी square feet road facing flat दिखा रहे हैं आपको। ये फ्लैट की एंट्री है और एंट्री के जस्ट राइट में ही एक सर्वेंट रूम बना हुआ है, जिसको आप सर्वेंट में भी यूज कर सकते हैं और स्टोर में भी यूज कर सकते हैं और स्टडी रूम में भी यूज कर सकते हैं। इसमें एक छोटा सा वॉशरूम भी दे रखा है और एक छोटी विंडो भी दे रखी है वेंटिलेशन के लिए। लाइट फैन इसमें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और यहाँ पे डब्ल्यूसी और इसका भी जैगवार की फिटिंग्स है वॉशरूम में। और फिनिशिंग की बात करें तो नो डाउट बहुत ही अच्छी फिनिशिंग पूरे नोएडा एक्सटेंशन में आपको ये फिनिशिंग शायद किसी अनदर प्रोजेक्ट में ना देखने को मिले। हम अपना ब्लॉग बिल्कुल जेन्युइन तरीके से बना रहे हैं, हमें कोई फेवर नहीं करना है बिल्डर को, ना फेवर करना है किसी, हम बिल्डर की बुराइयां कर रहे हैं, जो है वो जेन्युइन है। और ये इसका बालकनी आता है लिविंग एरिया का, और ये लिविंग और डाइनिंग बिल्कुल पास में ही है। और लिविंग एरिया के साथ में डाइनिंग है, डाइनिंग के साथ में अटैच्ड किचन आ जाता है जो कि एल टाइप बना हुआ है और इसमें काफ़ी बड़ी यूटिलिटी बालकनी है और काफ़ी अच्छा सफिशेंट आपका किचन एरिया भी है, जिसमें वॉशिंग मशीन वगैरह लगा सकते हैं, अपना कपड़े सुखाने का भी हैंगर लगा सकते हैं।
अब हम लेके चल रहे हैं आपको मास्टर बेडरूम में, जिसकी फ्लोरिंग वुडन फ्लोरिंग का बना हुआ है और वुडन फ्लोरिंग भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। और ये इसका इनबिल्ट अलमीरा का स्पेस दिया है, जो कि वॉल के अंदर ही बनाया हुआ है। इसके भी अपने अच्छे बेनिफिट्स होते हैं कि ये मास्टर बेडरूम का एरिया नहीं घेर पाती है अलमीरा, और ये अटैच्ड इसमें बालकनी आ जाती है। अगर मैं मास्टर बेडरूम की बात करूँ तो ये सोलह बाई बारह का बेडरूम है। इसमें अटैच्ड आपका बाथरूम आ जाता है, जिसमें डब्ल्यू सी और ये सब जैगवार की फिटिंग्स लगी हुई हैं और काफ़ी अच्छी टाइल्स का यूज़ किया है इन्होंने। ये मिरर भी इंस्टॉल्ड है इसमें। अब हम मास्टर बेडरूम से निकलते समय देखेंगे अलमीरा का साइज़ और किस तरीके से बनाई हुई है। करीब करीब दो फीट की चौड़ाई है इस अलमीरा की, तो काफ़ी अच्छे खासा लगेज भी आ जाता है इसके अंदर। ये आ जाता है इसका फर्स्ट बेडरूम। ये कॉमन वॉशरूम है, दोनों को बेडरूमों के बीच में दिया गया है ताकि दोनों बेडरूम से यूज़ किया जा सके इसको। और इसमें हम अब आपको लेके टाइल्स का बहुत अच्छे से इन्होंने क्वालिटी को मेंटेन किया है। और इसमें भी एक छोटी सी विंडो आ जाती है इधर वेंटिलेशन के लिए, और एग्जॉस्ट का एरिया भी इसमें अलग से दिया गया है। और ये है आपका फर्स्ट बेडरूम, जिसमें डबल डोर अलमीरा बना सकते हैं आप आराम से। और इसमें इसकी बालकनी है, अटैच्ड बालकनी है। इसमें अच्छी चीज़ ये दी गई है, दोनों बालकनियों, दोनों बेडरूमों की बालकनियाँ एक ही बालकनी है और दोनों से इसको लिंक कर दिया गया है। ये आ जाता है आपका तीसरा बेडरूम, जिसमें थ्री डोर की अलमीरा वॉल टू सीलिंग बनी हुई है और काफ़ी अच्छा एरिया है इसका। और करीब करीब साढ़े तीन फीट की इसकी बालकनी है, जो कि काफ़ी अच्छा एरिया माना जाता है बालकनी का। और ये अब दिखाई देगा आपको, ये रोड फेसिंग यूनिट है, मेन गेट है और कमर्शियल दिखाई देता है इस यूनिट से। और ओपन एरिया है पूरा, आप देखेंगे पूरी ग्रीन लैंड दिखाई देगी। ऐसे लगता है इस प्रोजेक्ट का मतलब नेचुरलिटी से बहुत अटैच्ड है इस प्रोजेक्ट को। जैसा ये व्यू दिख रहा है ऐसे ही इस प्रोजेक्ट की छत भी दिखाई देती है ATS happy trail home craft की, ग्रीन ग्रीन कलर की। ये ओपन कार पार्किंग दी हुई है इसमें, और स्टील पार्किंग है, बेसमेंट पार्किंग है इसमें। करीब करीब बारह सौ उनतालीस यूनिट है इस प्रोजेक्ट में और सबकी सब बहुत ही अच्छी लगती हैं। आप किसी भी यूनिट में विजिट करिएगा, किसी भी घर को खरीदिएगा। ये आ जाता है इसका क्लब हाउस और पूल पार्क, जिसमें आपको ये इंटरनली वाली यूनिट्स हैं। और ये हम ले रहे थे ऊपर से फ्लोर चेक करा रहे थे, ऊपर के फ्लोर से जाकर। ये इसका पूल है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी से बनाया हुआ है। हर चीज़ का इन्होंने बहुत अच्छे से ख्याल रखा है। इसका एंट्रेंस, इसका pool, jacuzzi, spa and multiple amenities इसमें प्रोवाइड कराई हैं। किड्स पार्क और किड्स पूल, इवन एम्पलीफायर, काफ़ी चीज़ें इन्होंने जो लाइट्स का यूज़ किया है वो बहुत ही अच्छी लाइट्स का भी यूज़ किया है इन्होंने। काफ़ी फैशनेबल लगती हैं ये इनकी जो लाइट्स हैं। और लगता है एडवेंचर्स यहाँ पे आप देखने को मिलेगा आपको बहुत सारी चीज़ें जो आप हर प्रोजेक्ट में नहीं देखने को मिलती हैं। हम जैसे ही प्रोजेक्ट से बाहर की तरफ निकलते हैं तो मल्टीपल नियर बाय यहाँ पे स्कूल्स हैं, सर्वोत्तम है, द इन्फिनिटी है और यहाँ पे करीब करीब फाइव स्कूल्स हैं नियर अबाउट। आज हमने भी काफ़ी इंजॉय किया ये व्लॉग बनाते समय और मौसम भी बहुत अच्छा हो रखा था। बार बार हम जिक्र भी कर रहे हैं इस ग्रीनरी का, क्योंकि ग्रीनरी काफ़ी लुभाती है किसी भी अच्छे रेजिडेंट को और अच्छी लोकेशन इसके एडवांटेज हैं लोकेशन के। यहाँ पे प्रपोज्ड मेट्रो स्टेशन भी है नियर अबाउट, तो जो नियर बाय यहाँ पे मल्टीपल लोकेशन से आप निकल सकते हैं। ग्रेटर नोएडा जाना है या आपको नोएडा एक्सटेंशन से आप प्रथला चार मूर्ति जाने की बजाय आप शॉर्टकट ले सकते हैं, सीधा सेवेंटी एट के लिए रास्ते हैं यहाँ पे। और सेक्टर वन के होते हुए आप निकल जाते हैं सेवेंटी एट नोएडा की तरफ। और यहाँ पे आपको कभी फील नहीं होगा आप सोसाइटी में रह रहे हैं कि भाई यहाँ पे बहुत कंजेस्टेड होगा। बहुत ही ओपन पार्किंग एरिया भी है सोसाइटी में।
और बाकी तो हम आपको अपने ब्लॉग्स में दिखा ही रहे हैं कितने अच्छे से इस प्रोजेक्ट को मेंटेन किया इन्होंने। और ये मल्टीपल यहाँ पे थ्री प्रोजेक्ट यहाँ पे ऑलरेडी पोजीशन है ATS happy trial से पहले के, जैसे अमात्रा होम्स है ये बीच में। और इससे आगे बढ़ते हैं तो महागुन मंत्रा का प्रोजेक्ट है, जिसमें पोजीशन तो काफ़ी लॉन्ग टाइम से चल रहा है पर अभी तक फुल्ली डिलीवर नहीं कर पाया है। ATS हैप्पीट्रेल्स की एक ख़ास चीज़ रही कि इन्होंने टाइमली अपना पोजीशन दे दिया।